आज मैंने बनाई है सर्दियों की स्पेशल बहुत ही ख़ास डिश है जो सरसों का साग और makki ki roti. सरसों का साग देखिए कितना बढ़िया बना है और एकदम स्मूथ और बहुत ही टेस्टी बनता है। और अब बनाएंगे makki ki roti. इसके लिए मैंने एकदम सॉफ्ट सा आटा लगा के तैयार कर लिया है। और अब हम लेंगे एक रोलिंग बोर्ड। इसके ऊपर से मैंने एक गोल करके एक प्लास्टिक काट लिया है। प्लास्टिक की जो थैली होती है उसको काट के एक गोल रोटी के बराबर ही ले लिया है। अब मैंने लिया है मक्के की लोई आटे की और इसको हाथों से इस तरह से फैलाते जाएंगे। अच्छे से एक हाथ से साइड में लगा के ऊपर से दूसरे हाथ से इस तरह से फैलाते जाएंगे। तो आटा सॉफ्ट होना चाहिए, ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं इस तरीके से। और ये देखिए जो किनारी टूट रही हैं वो भी बराबर में आ जा रही हैं। तो मेरी रोटी बन के तैयार हो गई है। ये देखिए एकदम बढ़िया सा एकदम गोल रोटी। और अब हम इसको इस तरीके से निकालेंगे प्लास्टिक से, ये देखिए, और गरम तवे पे डाल देंगे। तो इसको मैंने डाल दिया है एकदम गरम तवे पे। और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, अगर हाई फ्लेम रखेंगे एकदम से रोटी अंदर तक नहीं सिकेगी और बाहर से जल्दी से सिक जाएगी। तो मीडियम फ्लेम में इसे मैंने दो मिनट सिकने दिया था, पलट देंगे और इस तरीके से इसे दबा देंगे हल्का सा। तो दोनों तरफ से इसको हम सेक लेते हैं और दोनों तरफ से अच्छे से सिक गई है। तो अब हम एक चिमटे से इसे उठाएंगे और उसके बाद हम इसको गैस पर सेक लेंगे। आटा बिल्कुल अच्छा सा सॉफ्ट होना चाहिए। और ये देखिए रोटी एकदम फूल गई है, बहुत ही बढ़िया सा, और सॉफ्ट भी हो रखी है काफ़ी। ये देखिए कितनी सॉफ्ट हो रही है, पकड़ने में ही ये लटक जा रही है। तो इसी तरीके से एकदम सॉफ्ट रोटी बना के तैयार करेंगे। तो सारी रोटियां हम बना लेते हैं। आटे लगाते वक्त ध्यान रखें, आटे को अच्छे से गूंथना है हमें, और जितना अच्छा आटा गूंथा जाएगा उतनी अच्छी हमारी रोटियां बन के तैयार हो जाएंगी। तो ये देख सकते हैं कितनी बढ़िया एकदम फुली फुली और बहुत ही सॉफ्ट सा ये मक्के की रोटियां बन के तैयार हुई हैं। इसके ऊपर से हम डालेंगे देसी घी, घर का बना हुआ एकदम शुद्ध घी, और इसके साथ सरसों का साग और दही। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट इसका कॉम्बिनेशन है, बहुत ही बढ़िया सा और एकदम परफेक्ट ये रोटियां और सरसों का साग बन के तैयार हुआ है। वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।